पाइक चला के थोड़ी से शकल खराब होगे लगना जाए मैं आगे हूँ अभी राइपूर राइपूर के अंदर प्रादहकाल सुभे आठ बजे सुभे अपनी पाइक से किसी काम के लिए हाईवे की और निकल गया सामने ये अरावली हिल्स है जो नजरा देखते ही बनता है ब्यावर से बाहर जाते हैं ये नजरा सबसे बेस्ट लगता है पहाड़ियों के पीच से हाईवे निकलना रास्ते का निकलना और लॉंग टाइब हो तो और मज़ाते हैं यहां से आप बिना किसी से बात किये हुए यहां से गुजरिया आपको चैन मिलता है आनंद मिलता है और दिल में सुकून मिलता हैं और दिल में बर्वान के रे में जिस काम के लिए जा रहा हूँ वो सफल हो जाए यहां गड़ गिरवर रेस्टोरेंट है इसका व्लॉग में मैंने अपने पिछले वीडियो में बनाया था आप प्लेलिस्ट में जाके वह देख सकते हैं स्वाइक चला के थोड़ी से शकल खराब होगी लगता है मैं आगया हूँ अभी राइपूर राइपूर के अंदर पीजी फोईल्स होई है अंदर जाके देखता आखिर मामला क्या है चलो अंदर को यह मशिन है और यहां पर अल्यूमिनियू फोईल से प्रोड़क्त बनात मैंने यहां देखा यह अल्यूमिनियूम के रो मैटेरिल्स यहां थी यहां करें अल्यूमिनियूमिन्यूमे को रिवाइंड किया जाता है और यहां देख सके रिवाइंडिंग होने के बाद एल्यूमिनियम का गेज बदला जाता है जो मोटी एल्यूमिनियम शीट होती है उसको फतला किया जाता है अब फतला होने के बाद यहाँ पर फिर से सेप्रेटर से अलग-अलग छोटी-छोटी दिल्स बनाते हो जो वेस्टेज एल्यूमिनियम शीट होती है वो यहाँ स्क्रेप यार्ड में देखा जाता है आज का व्लोग इतना ही नेक्स व्लोग के लिए मेरे साथ दने रहिएगा बाई बाई सर्वाइवर देने भी